Hello everyone, welcome to Keystone Life Sciences. Previous lectures में हम लोग पेप्टाइड्स और पॉलीपेप्टाइड्स के बारे में बात कर रहे थे। वहाँ पे मैंने आपको बताया कि पेप्टाइड्स जब बनते हैं तो दो अमीनो एसिड्स आपस में पेप्टाइड बॉन्ड के थ्रू जुड़ते हैं। ठीक, इसके अलावा मैंने आपको ये भी बताया कि जब दो अमीनो एसिड्स पेप्टाइड बॉन्ड के थ्रू जुड़ते हैं तो एक पेप्टाइड बॉन्ड बनता है और रिजल्टिंग प्रोडक्ट को हम लोग डाईपेप्टाइड बोलते हैं। ठीक, इसी तरह से तीन अमीनो एसिड्स आपस में जुड़ के ट्राईपेप्टाइड बनाते हैं, चार अमीनो एसिड टेट्रापेप्टाइड बनाते हैं। ठीक है, इसी तरह से मैंने आपको बताया कि अगर 12 से ज़्यादा और 20 से कम अमीनो एसिड्स आपस में जुड़ते हैं तो ओलिगोपेप्टाइड्स बनते हैं, और जब बहुत सारे अमीनो एसिड्स आपस में जुड़ते हैं तो पॉलीपेप्टाइड बनता है। ठीक है, इन सारी चीज़ों के बारे में हमने लास्ट लेक्चर में बहुत सारे बेसिक कॉन्सेप्ट्स वहाँ पे क्लियर किए हैं। ठीक है, इस लेक्चर से हम लोग कुछ और नई कहानी यहाँ पे स्टार्ट करेंगे। मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था कि जब अमीनो एसिड्स आपस में जुड़ते हैं तो वहाँ पे एक बॉन्ड बनता है। ठीक है, और उस बॉन्ड को हम लोग कहते हैं पेप्टाइड बॉन्ड। ठीक है, तो आज के इस लेक्चर में हम लोग पेप्टाइड बॉन्ड के कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स को समझेंगे सबसे पहले। ठीक है, तो कुछ बेसिक से स्टार्ट करते हैं इस लेक्चर को। सबसे पहले हमने यहाँ पे लिखा हुआ है क्योंकि हेडिंग में पेप्टाइड्स एंड पॉलीपेप्टाइड्स, तो पेप्टाइड्स और पॉलीपेप्टाइड्स को एक बार फिर से मैं डिफाइन करूंगा। यहाँ पे पेप्टाइड्स और पॉलीपेप्टाइड्स क्या होते हैं? Peptides and polypeptides are mostly linear, unbranched polymers of amino acids. ठीक है, पेप्टाइड्स या पॉलीपेप्टाइड्स क्या होते हैं? मोस्टली लीनियर होते हैं। ठीक है, लीनियर होते हैं, कोई भी ब्रांचिंग वहां पे नहीं होती है। ठीक है, और क्या होते हैं? पॉलीमरिक नेचर के होते हैं। और पॉलीमरिक किसके होते हैं? They are the polymer of amino acids. ठीक है, अब जब दो अमीनो एसिड्स आपस में जुड़ते हैं, ठीक है, अब जो दो अमीनो एसिड्स आपस में जुड़ते हैं वो amino acids linked together with an amide linkage, an amide linkage. मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था an amide linkage, An amide linkage called as peptide bond, peptide bond, ठीक है, पेप्टाइड बॉन्ड के थ्रू जुड़ते हैं, ठीक है। तो ये पेप्टाइड बॉन्ड होते क्या हैं, इनका फॉर्मेशन किस तरीके से होता है, थोड़ा सा इसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। पेप्टाइड बॉन्ड्स के फॉर्मेशन के बारे में हम लोग थोड़ा सा बात करते हैं, ठीक। बात करते हैं पेप्टाइड बॉन्ड्स की। Peptide bond, peptide bond, peptide bonds की बात करते हैं, ठीक। मैंने कहा दो अमीनो एसिड्स आपस में जुड़ेंगे, ठीक है। तो दो अमीनो एसिड सबसे पहले हम लेकर के आते हैं। ये हमारा पहला अमीनो एसिड है। अमीनो एसिड का बेसिक स्ट्रक्चर बनाऊंगा मैं यहाँ पे। अल्फा कार्बन होगा, अल्फा कार्बन से एक हाइड्रोजन होगा, ये हमारा आर ग्रुप R1 में लिखूंगा क्योंकि पहली अमीनो एसिड है, ठीक है। और यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे होगा अमीनो ग्रुप, अमीनो ग्रुप होगा। अमीनो ग्रुप के पास क्या क्या है ना, यहाँ पे मैं सीधे लिख रहा हूँ NH2 group, ठीक है। और इस साइड पे है कार्बोक्सिलिक ग्रुप, ठीक है। फिर हमारा दूसरा अमीनो एसिड आएगा, ठीक है, दूसरा amino acid, second amino acid, दोनों अमीनो एसिड आपस में जुड़ेंगे, ठीक, इसलिए मैंने यहाँ पे प्लस का मार्क बनाया हुआ है। दूसरा अमीनो एसिड आया, दूसरा अमीनो एसिड उसका क्या है, यहाँ पे NH group है, दूसरे अमीनो एसिड का अमीनो ग्रुप, और ये हाइड्रोजन, ठीक है। ये हमारा दूसरे अमीनो एसिड का क्या है, अल्फा कार्बन, ये इसके साथ लगा हुआ हाइड्रोजन, और ये इसकी साइड चेन, इसको हम लोग R2 से डिनोट कर रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे इसका कार्बोक्सिलिक ग्रुप है, ठीक है। अब इनके बीच में क्या बनेगा, एमाइड लिंकेज या पेप्टाइड बॉन्ड। तो कैसे बनेगा, जो अमीनो एसिड्स के बीच में जो पेप्टाइड बॉन्ड बनता है वो एक अमीनो एसिड के कार्बोक्सिलिक ग्रुप, ठीक है, एक अमीनो एसिड मतलब जो फर्स्ट अमीनो एसिड हमारा है, फर्स्ट अमीनो एसिड ये है, ठीक है, फर्स्ट अमीनो एसिड के कार्बोक्सिलिक ग्रुप और सेकंड अमीनो एसिड के अमीनो ग्रुप के बीच में बनता है, ठीक है। तो पेप्टाइड बॉन्ड किनके किनके बीच में बनता है, पेप्टाइड बॉन्ड्स की अगर हम लोग बात करें तो पेप्टाइड बॉन्ड किन किन दो एटम्स के बीच में बनता है, ये बनता है alpha carboxyl group of one amino acid, alpha carboxyl group of one amino acid, ठीक है, और alpha amino group Alpha amino group of another amino acid. तो दूसरी अमीनो एसिड है उसका अल्फा अमीनो ग्रुप वहां पे इन्वॉल्व होगा। ये दोनों आपस में रिएक्ट करेंगे और निकलेगा क्या, जब ये आपस में रिएक्ट करेंगे तो एक वाटर मॉलिक्यूल रिमूव हो जाएगा, removal of water molecule, water molecule. जब ये दोनों आपस में रिएक्ट करेंगे तो एक वाटर मॉलिक्यूल निकल जाएगा। अब देखिए वाटर मॉलिक्यूल कैसे निकलेगा, मैं यहाँ से थोड़ा सा इसको रफ करूंगा, ठीक है। ये अब देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हाइड्रोजन था, ये नाइट्रोजन था, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे OH है, ये OH और ये NH2 वाला H, ये दोनों मिलके आपस में रिमूव हो जाएंगे और बनेगा क्या, वाटर मॉलिक्यूल H2O, ठीक है। वाटर मॉलिक्यूल निकल गया, एक वाटर का एलिमेंट रिमूव हो गया। अब ये बना क्या, अब यहाँ पे पेप्टाइड बॉन्ड बन जाएगा। कैसे बनेगा देखिए, ये फर्स्ट अमीनो एसिड का अल्फा कार्बन, ये इसका हाइड्रोजन है, ये NH2 group है इसका, और ये R1 group, ठीक है। और यहाँ पे बनेगा क्या, यहाँ पे हमारा C double bond O है, ठीक है। यहाँ पे बनेगा क्या, यहाँ पे बनेगा पेप्टाइड बॉन्ड। ये क्या है, ये है पेप्टाइड बॉन्ड, ठीक है। और इस पेप्टाइड बॉन्ड से कौन जुड़ा है, दूसरी अमीनो एसिड जुड़ी हुई है। ये इसका अमीनो ग्रुप, ये अल्फा कार्बन, ये हमारा हो गया R2, ठीक है, और ये हमारा COOH, ठीक है। ये क्या बना, ये हमारा क्या है, पेप्टाइड बॉन्ड है, पेप्टाइड बॉन्ड है, ठीक है। बना कैसे, removal of an element of water. एक वाटर मॉलिक्यूल निकला, कहां कहां से निकला, एक अमीनो एसिड कार्बोक्सिल ग्रुप और दूसरे अमीनो एसिड का अमीनो ग्रुप जब आपस में रिएक्ट किया, एक वाटर मॉलिक्यूल निकल गया, ठीक है। अब यहाँ पे वाटर मॉलिक्यूल निकल रहा है, इसलिए इस रिएक्शन को हम लोग डिहाइड्रेशन रिएक्शन भी बोलते हैं, डिहाइड्रेशन रिएक्शन भी बोलते हैं, ठीक है। या फिर अगर हम लोग कहें कि पेप्टाइड बॉन्ड का फॉर्मेशन एक एग्जाम्पल है कंडेंसेशन रिएक्शन का, कंडेंसेशन रिएक्शन होता है ये, ठीक है। तो चाहे आप डिहाइड्रेशन रिएक्शन कहें या कंडेंसेशन रिएक्शन कहें, दोनों ही चीजें यहाँ पे मान्य हैं, ठीक है। दूसरी बात यहाँ पे क्या है, removal of water from amino acid, ठीक है। अमीनो एसिड से वाटर मॉलिक्यूल निकल रहा है, ठीक है। जब भी कहीं पे किसी भी रेजिड्यू से, किसी भी बायोमोलिक्यूल से वाटर मॉलिक्यूल निकल जाता है तो जो रिजल्टिंग कंपाउंड बनता है या रिजल्टिंग मॉलिक्यूल जो बनता है उसमें जो बायोमोलिक्यूल होता है उसको हम लोग रेसिड्यू बोलते हैं। तो यहाँ पे जो अमीनो एसिड्स आपस में जुड़ेंगे उनको हम लोग क्या कहेंगे, the joint Amino acids called as amino acid residue, amino acid residue. Residue क्यों? क्योंकि वहां से वाटर मॉलिक्यूल निकल गया, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये डाईपेप्टाइड है, बेसिकली एक डाईपेप्टाइड है, दो अमीनो एसिड आपस में जुड़े हुए हैं। तो इस डाईपेप्टाइड में ये एक अमीनो एसिड रेसिड्यू है, अमीनो एसिड रेसिड्यू, ये एक अमीनो एसिड रेसिड्यू है और ये एक अमीनो एसिड रेसिड्यू है, अमीनो एसिड रेसिड्यू है, ठीक है। तो दो अमीनो एसिड रेसिड्यू हैं। यहाँ पे ये अमीनो एसिड्स अभी प्योर हैं, अभी वाटर मॉलिक्यूल नहीं निकला है, इसलिए उनको हम कहेंगे अमीनो एसिड। ये पूरी पूरी क्या है, अमीनो एसिड है। ये क्या है, अमीनो एसिड है, ठीक है। लेकिन जैसे ही वाटर मॉलिक्यूल निकला और ये दोनों आपस में जुड़ करके क्या बनाया इन्होंने, एक डाईपेप्टाइड बनाया, डाईपेप्टाइड बनाया। और जब इनने डाईपेप्टाइड बना लिया तो जो दोनों हमारे अमीनो एसिड मॉलिक्यूल्स हैं वो अमीनो एसिड रेजिड्यू में कन्वर्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से डाईपेप्टाइड्स बनते हैं और पेप्टाइड बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है। तो चाहे हम लोग पॉलीपेप्टाइड की बात करें, ओलिगोपेप्टाइड की बात करें, हर जगह पे पेप्टाइड बॉन्ड्स ऐसे ही बनेंगे। पेप्टाइड बॉन्ड का फॉर्मेशन, जो ये रिएक्शन होती है पूरी, ये हाईली इंडरगोनिक रिएक्शन होती है, ठीक है। पेप्टाइड बॉन्ड के फॉर्मेशन की अगर हम लोग बात करें, peptide bond formation, peptide bond formation is an endergonic reaction, endergonic reaction, ठीक है। इंडरगोनिक रिएक्शन का मतलब ये हुआ कि जब कभी पेप्टाइड बॉन्ड्स बनेंगे तो हमको वहां पे एनर्जी देनी पड़ेगी, ठीक है, वहां पे एनर्जी का यूटिलाइजेशन होगा। और ऐसी सारी रिएक्शंस जहां पे एनर्जी मॉलिक्यूल खर्च होते हैं, जहां पे हमें एनर्जी बाहर से देनी पड़ती है, उसको इंडरगोनिक रिएक्शन कहा जाता है, ठीक है। और इंडरगोनिक रिएक्शंस की जो गिब्स फ्री एनर्जी होती है वो हमेशा प्लस में होती है, इसको याद रखिएगा। हम लोग जब बायोएनर्जेटिक्स के बारे में बात करेंगे तो वहाँ पे डिटेल में इसके बारे में बताऊंगा आपको, ठीक है। तो यहाँ पे peptide bond formation की जो गिब्स फ्री एनर्जी होती है वो अप्रॉक्सीमेटली प्लस, इसको हम लोग डेल्टा जी से डिनोट करते हैं, डेल्टा जी से डिनोट करते हैं। ये अप्रॉक्सीमेटली 21 किलो जूल पर मोल होती है। ठीक है, तो पेप्टाइड बॉन्ड के फॉर्मेशन की जो गिब्स फ्री एनर्जी होती है वो +21 किलो जूल पर मोल होती है। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे वैल्यू प्लस में है, सीधे सीधे दिख रहा है कि एक इंडरगोनिक रिएक्शन है। जितनी भी इंडरगोनिक रिएक्शंस होती हैं वहाँ पे जो गिब्स फ्री एनर्जी होती है वो हमेशा प्लस में आपको दिखेगी। जो एक्सोथर्मिक रिएक्शन होंगी वो वहाँ पे क्या होगा, या एक्सरगोनिक रिएक्शंस जो होंगी वहाँ पे क्या होगा, जो गिब्स फ्री एनर्जी होगी उनकी वैल्यू माइनस में दिखेगी, क्योंकि वहाँ पे एनर्जी रिलीज हो रही होगी। ठीक है, तो ये चीजें आपको याद रखनी है पेप्टाइड बॉन्ड्स के बारे में। ठीक है, तो पेप्टाइड बॉन्ड्स के बारे में मैंने आपको बताया कि पेप्टाइड बॉन्ड्स का जो फॉर्मेशन है वो इंडरगोनिक रिएक्शन है। ठीक है, और इसके अलावा मैंने आपको ये भी बताया कि जब पेप्टाइड बॉन्ड बनता है, ठीक है, तो वहां पे एक अमीनो एसिड का अल्फा कार्बोक्सिल ग्रुप और दूसरी अमीनो एसिड का अल्फा अमीनो ग्रुप पार्टिसिपेट करता है in the formation of peptide bond. ठीक है, और जब पेप्टाइड बॉन्ड बनता है तो उसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स हैं, जैसे कि जो पेप्टाइड बॉन्ड्स होते हैं, peptide bonds have partial double bond character, double bond character. ठीक, ये partial double bond character show करते हैं। ठीक है, इसका मतलब ये हुआ लगभग कितना यहाँ पे डबल बॉन्ड का कंटेंट होता है, वो अप्रोक्सीमेटली 40% होता है। ठीक है, और इसीलिए हम लोग पेप्टाइड बॉन्ड्स को कहते हैं, peptide bonds are resonance hybrid of two electro isomeric structures. दो इलेक्ट्रो आइसोमेरिक स्ट्रक्चर के हाइब्रिड होते हैं। ठीक है, तो कहीं कहीं पे डबल बॉन्ड शो करेंगे, कभी डबल बॉन्ड नहीं शो करेंगे, लेकिन यहाँ पे पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर होता है। कैसे होता है आपको बना के दिखाता हूँ। तो पेप्टाइड बॉन्ड्स के पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर के बारे में बात करते हैं। ठीक है, तो अगर मैं यहाँ पे एक पेप्टाइड बॉन्ड बनाऊं, ठीक है, तो उसमें क्या क्या चीजें होंगी। ये सपोज that हमारा सी अल्फा है, ये क्या है हमारा, ये सी अल्फा है एक अमीनो एसिड का। ठीक है, इसके पास में क्या क्या होगा, इसके पास में होगा इसका आर ग्रुप, इसका हाइड्रोजन होगा, ठीक है, और हमारा कार्बोक्सिलिक ग्रुप होगा। ठीक है, कार्बोक्सिलिक ग्रुप हमने ऐसा दिखाया था। ठीक है, और जो हमारा बना था यहाँ पे पेप्टाइड बॉन्ड, वो कुछ इस तरह से बना था। ठीक है, ये पेप्टाइड बॉन्ड है, और इस पेप्टाइड बॉन्ड से क्या जुड़ा था, दूसरी अमीनो एसिड का अमीनो ग्रुप जुड़ा था। ठीक है, और फिर ये हमारा सी अल्फा हो गया, और कुछ इस तरीके से ये हमने बनाया था, ठीक, ये इसका हाइड्रोजन और इसका R2, ये हमारी अमीनो एसिड का स्ट्रक्चर आया था, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो एक पार्शियल इलेक्ट्रिक डाइपोल बनता है, ठीक है। पार्शियल इलेक्ट्रिक डाइपोल कैसे बनता है, यहाँ पे जो हमारा ऑक्सीजन है इसके पास में दो अनशेयर्ड पेयर इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है, और नाइट्रोजन के पास में ही दो अनशेयर्ड पेयर इलेक्ट्रॉन होते हैं, आप लोगों ने पढ़ा होगा इसको, ठीक है। तो होता क्या है, ये जो हमारा पार्शियल, ये जो हमारा डबल बॉन्ड है, क्योंकि ऑक्सीजन के ऊपर, oxygen is more electronegative than carbon, इसलिए क्या होता है ये इस बॉन्ड के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उनको अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है, ठीक है। और जो नाइट्रोजन है वो अपने दोनों इलेक्ट्रॉन को यहाँ इस बॉन्ड की तरफ जो है भेजता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ आएंगे, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ आएंगे, तो एक दूसरा स्ट्रक्चर बन के तैयार होगा, ठीक है। अब ये जो स्ट्रक्चर बनेगा वो कुछ इस तरीके से होगा, these are the resonance structure, और ये रिवर्सिबल होते हैं, ठीक है, ये स्ट्रक्चर्स रिवर्सिबल होते हैं, ठीक है। तो किस तरह से होंगे ये देखिए, यहाँ पे ये हमारा सी अल्फा है, ठीक है। अब अल्फा के साथ में जो कुछ भी लगा हुआ है आप जानते हैं अच्छी तरह से क्या क्या लगा हुआ होगा, ठीक है, उसको मैं बना नहीं रहा हूँ, ठीक। ये हमारा है कार्बोक्सिल कार्बन, ठीक है। अब क्योंकि ये बॉन्ड टूट के इलेक्ट्रॉन यहाँ पे पहुंच चुका है, इसलिए यहाँ पे मैं सिंगल बॉन्ड दिखा रहा हूँ, ठीक है। ये हमारा क्या है, ये है हमारा पेप्टाइड बॉन्ड, ठीक है, ये हमारा पेप्टाइड बॉन्ड है। और इस पेप्टाइड बॉन्ड से क्या लगा था, नाइट्रोजन अमीनो वाला, और ये हमारा सी अल्फा दूसरी अमीनो एसिड का, ठीक है। आगे जो कुछ भी है आपको पता है, ठीक है। अब मैंने आपको बताया कि ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आ रहा है, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पे जा रहा है, ठीक। अब अगर इस डबल बॉन्ड वाला दोनों इलेक्ट्रॉन यहाँ पे पहुंच गया तो यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन पेयर दिखेंगे, यहाँ पे 6 इलेक्ट्रॉन पेयर्स दिखेंगे, ठीक है, ऑक्सीजन के पास में, ठीक। और यहाँ पे आपने देखा होगा कि ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पे जा रहे थे दोनों, ये दोनों इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन वाले यहाँ पे जा रहे थे, इसलिए यहाँ पे डबल बॉन्ड दिखेगा, ठीक है, यहाँ पे डबल बॉन्ड दिखेगा। अब आपको जो अमीनो इस जो पेप्टाइड बॉन्ड है वहां पे आपको दोनों स्ट्रक्चर देखने को मिलेंगे रिजोनेंस में। कभी इस तरह से देखने को मिलेगा डबल बॉन्ड यहाँ पे है, कभी डबल बॉन्ड यहाँ पे देखने को मिलेगा। इसीलिए इस स्ट्रक्चर को रिप्रेजेंट कुछ इस तरीके से किया जाता है। कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है देखते हैं बना के। ये हमारा है क्या, अल्फा कार्बन है, ठीक है, ये है, ठीक। और यहाँ पे हमारा बना था क्या, यहाँ पे हमारा बना था पेप्टाइड बॉन्ड और ये सी अल्फा दूसरा वाला, ठीक है, कुछ इस तरीके से, ठीक है, कुछ इस तरीके से बना हुआ था, ठीक। तो ये जो हमारा पेप्टाइड बॉन्ड है वो कुछ इस तरीके से दिखता है। This is the resonance hybrid, ठीक, पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर। कभी डबल बॉन्ड आपको यहाँ पे दिखेगा, कभी डबल बॉन्ड यहाँ पे दिखेगा, इसलिए इसको इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो जो हमारा पेप्टाइड बॉन्ड है उसके पास पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि इस जो बॉन्ड की लेंथ है, ठीक है, इसकी जो लेंथ है वो सिंगल बॉन्ड की जो लेंथ होती है उसके और डबल बॉन्ड की जो एक्चुअल लेंथ होती है दोनों के बीच में लाई करेगी, ठीक है। और आपको एक चीज और यहाँ पे बता दूं, जो सिंगल बॉन्ड की लेंथ होती है वो थोड़ा बड़ी होती है और जो हमारे डबल बॉन्ड की लेंथ होती है वो थोड़ा छोटी होती है, ठीक है। ऑन एवरेज अगर हम देखें तो सिंगल बॉन्ड की जो लेंथ होती है, सिंगल बॉन्ड की जो लेंथ होती है वो होती है अप्रॉक्सीमेटली 1.49 एंगस्ट्रॉम, ठीक है। और जो डबल बॉन्ड्स होते हैं, डबल बॉन्ड्स जो होते हैं उनकी जो लेंथ होती है वो होती है 1.27 एंगस्ट्रॉम, ठीक है। तो ये पार्शियल डबल बॉन्ड है, ना पूरा डबल बॉन्ड है ना पूरा सिंगल बॉन्ड है, इसलिए इसकी जो लेंथ होती है वो होती है, इस पेप्टाइड बॉन्ड की जो लेंथ होती है पेप्टाइड बॉन्ड की, वो होती है 1.33 एंगस्ट्रॉम। इन दोनों के बीच में, सिंगल और डबल बॉन्ड के बीच में लाई करती है, ठीक है। तो इसकी लेंथ के बारे में भी आपको पता चल गया। तो peptide bonds partial double bond character show करते हैं और इसी पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर की वजह से, पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर की वजह से, double bond character of a peptide bond make it rigid and planar, ठीक। इसका मतलब पेप्टाइड बॉन्ड की सिमेट्री क्या होगी, रिजिड होगी और प्लेनर, एक प्लेनर सिमेट्री होगी, ठीक है। और इसके अलावा for each amino acid, ये सब याद रखने वाली बात है, की पॉइंट्स हैं सब। For each amino acid pair bonded through a peptide bond Peptide bond 6 atoms, 6 atoms, ये याद रखिएगा, 6 atoms lie in same plane, same plane, ठीक है। और वो 6 एटम कौन कौन से हैं ये आप लोग ध्यान में रखिएगा। वो 6 एटम्स हैं सी अल्फा, सी अल्फा एक अमीनो एसिड का, दूसरे अमीनो एसिड का कार्बन, ठीक है, कार्बन हो गया, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, 1 2 3 4 5 और दूसरे अमीनो एसिड का सी अल्फा। ये 6 एटम एक ही प्लेन में होने चाहिए और उस प्लेन को हम लोग कहते हैं called as amide plane, amide plane. ये एमाइड प्लेन बनाते हैं 6 एटम, ठीक है। हर एक अमीनो एसिड जो कि पेप्टाइड बॉन्ड के थ्रू जुड़ी हुई है उसमें क्या होगा, एक पेयर अगर अमीनो एसिड का है, दोनों अमीनो एसिड के 6 मॉलिक्यूल ऐसे होने चाहिए जो कि सेम प्लेन में होंगे, ठीक है। और वो 6 मॉलिक्यूल कौन कौन से हैं, सी अल्फा एक अमीनो एसिड का, उसी का कार्बन, उसका ऑक्सीजन, ठीक है, फिर दूसरी अमीनो एसिड का नाइट्रोजन, हाइड्रोजन और सी अल्फा, ठीक है। और जब ये एक ही प्लेन में होते हैं तो उस प्लेन को कहा जाता है एमाइड प्लेन, ठीक है। क्या बनाते हैं, एमाइड प्लेन बनाते हैं, ठीक है। तो एमाइड प्लेन के बारे में हम लोगों ने बात की, ठीक। मैंने आपको बताया कि जब दो amino acid pair peptide bond के थ्रू जुड़ते हैं तो 6 एटम्स ऐसे होंगे जो सेम प्लेन में होंगे, जिसको हम लोग एमाइड प्लेन बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं जो पेप्टाइड बॉन्ड्स होते हैं उनके कॉन्फ़िगरेशन की, ठीक है। तो अगर हम लोग अल्फा कार्बन की पोजीशन के थ्रू, पोजीशन के अकॉर्डिंग देखें तो जो पेप्टाइड बॉन्ड्स होते हैं उनके दो कन्फॉर्मेशंस होते हैं, ठीक है। पेप्टाइड बॉन्ड्स के दो कन्फॉर्मेशन होते हैं। peptide बॉन्ड्स जो होते हैं उनके दो कन्फॉर्मेशन होते हैं। एक को कहा जाता है सिस कन्फॉर्मेशन, सिस कन्फॉर्मेशन, और दूसरा होता है trans conformation, trans conformation. Cis conformation और ट्रांस कन्फॉर्मेशन, ठीक है। तो सिस कन्फॉर्मेशन में क्या होता है और ट्रांस कन्फॉर्मेशन में क्या होता है, इसके बारे में बात करते हैं। सिस कन्फॉर्मेशन में क्या होगा, alpha carbon of both amino acids, both amino acids lie in the same side, ठीक है। वहीं ट्रांस कन्फॉर्मेशन में अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे उल्टा हो जाएगा, alpha carbon of both amino acids lie in the opposite sides, ठीक है। और नेचर में जितने भी पेप्टाइड बॉन्ड बनते हैं सब के सब ट्रांस फॉर्म में बनते हैं, और ट्रांस पेप्टाइड बॉन्ड्स जो होते हैं वो मोर स्टेबल होते हैं, they are the more stable. और चूंकि ये मोर स्टेबल हैं इसीलिए जो प्रोटीन में पेप्टाइड बॉन्ड्स बनते हैं वो ट्रांस कन्फॉर्मेशन में ही बनते हैं, सिस कन्फॉर्मेशन में नहीं बनते। सिस कन्फॉर्मेशन में क्यों नहीं बनते? क्योंकि अगर अल्फा कार्बन एक ही साइड पे आ जाएगा तो होगा क्या कि अल्फा कार्बन से लगे हुए जो नॉन बॉन्डेड एटम्स हैं, जो नॉन बॉन्डेड एटम मतलब जो हाइड्रोजन फ्री है, जो ऑक्सीजन फ्री है, वो सब सेम साइड पे आ जाएंगे, या साइड ग्रुप जो है वो भी सेम साइड पे आ जाएगा। तो अगर साइड ग्रुप दोनों ही अमीनो एसिड के साइड ग्रुप सेम साइड पे आ गए, ठीक है, और सपोज that दोनों ही साइड ग्रुप्स अनचार्ज्ड हैं, ठीक है, तो जब अनचार्ज अनचार्ज साइड ग्रुप एक ही साइड पे आ जाएंगे तो वहां पे स्टेरिक हिंड्रेंस क्रिएट होगा। या फिर सेम हाइड्रोजन एटम है, हाइड्रोजन एटम सेम साइड पे आ गए, हाइड्रोजन एटम अगर सेम साइड पे आ गया तो वहां पे स्टेरिक हिंड्रेंस होगा। तो स्टेरिक हिंड्रेंस की वजह से या स्टेरिक इंटरफियरेंस की वजह से ये बॉन्ड का फॉर्मेशन पॉसिबल ही नहीं हो पाता। इसीलिए सारे के सारे बॉन्ड्स प्रोटीन में ट्रांस कन्फॉर्मेशन में बनते हैं, ठीक है। कैसे बनते हैं? ट्रांस कन्फॉर्मेशन में बनते हैं, ठीक। तो ये तो बात रही पेप्टाइड बॉन्ड के कन्फॉर्मेशन की। मैंने आपको बताया कि वर्चुअली प्रोटीन्स में पाए जाने वाले जितना भी पेप्टाइड बॉन्ड बनेगा, स्टेबल पेप्टाइड बॉन्ड बनेगा, वो सब ट्रांस कन्फॉर्मेशन में होगा, ठीक है। अब थोड़ा सा बॉन्ड्स के बीच में रोटेशन की बात करते हैं, ठीक है। सबसे पहले मैं यहाँ पे एक पेप्टाइड बना लेता हूँ ताकि आपको समझने में थोड़ा सा ईजी हो, ठीक है। तो ये हमारा अल्फा कार्बन है, ठीक, यहाँ पे है R1, ठीक, ये है H, ये हो जाएगा NH2, ठीक है। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे कार्बोनिल कार्बन है, ठीक है। कार्बोनिल का ये वाला ऑक्सीजन किसमें इन्वॉल्व हो जाता है, फॉर्मेशन ऑफ पेप्टाइड बॉन्ड। तो मैं पेप्टाइड ही बना रहा हूँ सीधे। ये है NH, ये है हमारा अल्फा कार्बन दूसरे का, ये हमारा R2 हो गया, ये इसका H और ये इसका COOH हो जाता है, ठीक है। ये एक डाईपेप्टाइड बन गया, डाईपेप्टाइड।
ठीक है, अब बॉन्ड रोटेशन की हम लोग बात करते हैं। ठीक है, बॉन्ड रोटेशन को समझने के पहले कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट मैं आपको बताता हूं। अभी अभी मैंने आपको बताया कि ये वाला जो बॉन्ड है, ये वाला जो बॉन्ड है, ये क्या है, ये एमाइड लिंकेज है या क्या है, पेप्टाइड बॉन्ड है, ये पेप्टाइड बॉन्ड है। ठीक है, और इसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर भी मैंने आपको बताया कि ये पार्शियली डबल बॉन्ड कैरेक्टर है। इसमें क्या है, पार्शियली डबल बॉन्ड कैरेक्टर है इसमें। ठीक है, पार्शियली डबल बॉन्ड कैरेक्टर है। और डबल बॉन्ड की एक खासियत होती है, जहां जहां भी डबल बॉन्ड बनेंगे तो जिन एटम्स के बीच में डबल बॉन्ड बनते हैं उनके बीच में रोटेशन जो होता है वो रिस्ट्रिक्टेड होता है। ठीक है, तो क्योंकि नॉर्मल डबल बॉन्ड के केस में रोटेशन रिस्ट्रिक्टेड होता है, इसीलिए as in normal double bond, normal double bond the rotation between alpha carbonyl and alpha amino group is restricted। ठीक है, इन बॉन्ड के बीच में जो रोटेशन है वो क्या होगा, ये होगा रिस्ट्रिक्टेड होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर है और डबल बॉन्ड के बीच में रोटेशन जो होता है वो रिस्ट्रिक्टेड होता है। ठीक है, लेकिन और ये कहाँ पे होगा, at physiological pH, at physiological pH condition क्या होगी, फिजियोलॉजिकल पीएच पे होगा ये। फिजियोलॉजिकल पीएच पे कोई रोटेशन ये शो नहीं करेगा। ठीक है, लेकिन यहाँ पे आपको और भी बॉन्ड्स दिख रहे हैं, जैसे कि कार्बोनिल कार्बन और अल्फा कार्बन, इसके बीच में कार्बोनिल कार्बन और अल्फा अमीनो ग्रुप वाला जो नाइट्रोजन है इनके बीच में भी बॉन्ड बना है। इन दोनों के बीच में जो रोटेशन होता है वो अलाउड होता है या परमिटेड होता है। ठीक है, यहाँ पे क्या है, rotation permitted, rotation permitted between किनके किनके बीच में, alpha carbon and carbonyl carbon of amino acid, ठीक है, and nitrogen and alpha carbon, alpha carbon, इन दोनों बॉन्ड के बीच में क्या है, रोटेशन परमिटेड है। ठीक है, और इनकी जो डिग्री होती है, इनके रोटेशन की जो डिग्री होती है, कैसे इनको डिटरमाइन किया जाता है, तो उसको डिनोट किया जाता है। अगर हम लोग बात करें अल्फा कार्बन और कार्बोनिल कार्बन के बीच में जो रोटेशन का एंगल है तो उसको हम लोग डिनोट करते हैं साई से। ठीक है, इन दोनों के बीच में जो रोटेशन का एंगल होगा उसको डिनोट किया जाएगा साई से। और वहीं पे नाइट्रोजन और अल्फा कार्बन के बीच में जो रोटेशन होगा उसको डिनोट किया जाएगा फाई से, ठीक है। और ये फाई और साई की जो वैल्यू होती है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है in the determination of native conformation of proteins. Native conformation का मतलब होता है बायोलॉजिकली एक्टिव कंफॉर्मेशन। फाई और साई एंगल्स जो हैं इनकी वैल्यू ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है in the determination of native conformation of the protein. Protein अपने नेटिव कंफॉर्मेशन में आएगी या नहीं आएगी वो अमीनो एसिड्स के फाई और साई एंगल की जो वैल्यू होती है उस पर डिपेंड करती है। इसके अलावा phi and psi have the value between the -180 degree to +180 degree, that is the 360 degree rotation for each. तो फाई और साई की जो वैल्यू होती है वो वेरी करती है 182 प्लस -182 प्लस 180 के बीच में, ठीक है। लेकिन इसमें जितने भी कॉम्बिनेशंस होते हैं वो सारे के सारे अलाउड नहीं होते हैं, ठीक है। मतलब -180 से लेकर के +180 के बीच में जितने भी कॉम्बिनेशंस हैं सब अलाउड नहीं हैं। इनमें से कुछ अलाउड हैं और कुछ डिसअलाउड हैं। क्यों डिसअलाउड हैं? क्योंकि मैंने आपको बताया कि जो नॉन बॉन्डेड एटम्स हैं, ठीक है, जो नॉन बॉन्डेड एटम्स हैं अगर वो क्लोज प्रॉक्सिमिटी में आने लगेंगे तो एंगल चेंज होगा, ठीक है। और अगर एंगल चेंज होगा तो वहां पे स्टेरिक हिंड्रेंस बढ़ेगा, तो जहां जहां स्टेरिक हिंड्रेंस बढ़ेगा वहां के जो भी एंगल्स होंगे वो डिसअलाउड हो जाएंगे, उनको परमिशन नहीं मिलेगी, तो वो जो अमीनो एसिड का जो एंगल है वो लाई नहीं करेगा या वो एग्जिस्ट नहीं करेगा, ठीक है। तो कौन कौन सी वैल्यूज फाई और साई की परमिटेड हैं, कौन कौन सी वैल्यूज ऐसी हैं फाई और साई की जो नॉन परमिटेड हैं, इसको डिटरमाइन सबसे पहले किसने किया? जीएन Ramachandran ने किया, ठीक है। Allowed and disallowed values of phi and psi is determined by GN Ramachandran. GN Ramachandran. GN Ramachandran ने इसको डिटरमाइन किया सबसे पहले, और इसको दिखाया गया एक प्लॉट से, ठीक है। और वो प्लॉट क्या है, वो एक इन्होंने क्या दिया, एक टू डायमेंशनल प्लॉट दिया, प्लॉट के थ्रू दिखाया, एक टू डायमेंशनल प्लॉट के थ्रू दिखाया पूरी अलाउड और डिसअलाउड जो वैल्यूज हैं फाई और साई की। और इसी प्लॉट को कहा गया Ramachandran plot, Ramachandran plot, ठीक है। और इस प्लॉट में इन्होंने ये दिखाया कि ऐसे कौन कौन से रीजन्स हैं, ऐसी कौन कौन सी वैल्यूज हैं फाई और साई की जो एक पेप्टाइड में या पॉलीपेप्टाइड में अमीनो एसिड्स को फेवर करती हैं, ठीक है। तो जो वैल्यूज अमीनो एसिड्स के स्ट्रक्चर को फेवर करती हैं उस रीजन को, उस इतने पोर्शन को इन्होंने कहा these are the allowed regions, और जो पोर्शन नहीं फेवर कर रहा था उसको क्या बोल दिया, डिसअलाउड रीजन, ठीक है। तो प्लॉट में सिर्फ यही इतना दिखाया जाता है Ramachandran plot में। तो थोड़ा सा मैं उस प्लॉट के बारे में यहाँ पे डिस्कस करूंगा, और उसके बाद जब मैं आपको प्रोटीन का स्ट्रक्चर पढ़ाऊंगा, खास करके सेकेंडरी स्ट्रक्चर पढ़ाऊंगा, तो फिर से मैं इस प्लॉट के बारे में डिस्कस करूंगा, क्योंकि वह alpha helix, beta pleated sheet कहाँ कहाँ पे Ramachandran प्लॉट्स में अलाउड हैं, ये सारी चीज़ें मुझे बतानी पड़ेंगी। तो इसलिए यहाँ पे मैं थोड़ा सा शॉर्ट में डिस्कस करता हूँ बेसिक कॉन्सेप्ट Ramachandran plot का क्या है। तो Ramachandran plot को थोड़ा सा समझते हैं, ठीक है। Ramachandran plot को समझने के पहले कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट। पहली चीज, most values of phi and psi and phi are not allowed, ठीक है। जितनी भी वैल्यूज हैं उनमें से ज्यादातर वैल्यूज जो फाई और साई की हैं वो अलाउड नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ कि Ramachandran plot के ज्यादातर एरिया ऐसे, Ramachandran plot के ज्यादातर एरिया ऐसे रीजन्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं जो कि not allowed conformation को शो कर रहे हैं पॉलीपेप्टाइड चेन की। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक क्वाड्रेंट बनाया हुआ है, ठीक है, टू डायमेंशनल एक प्लॉट बनाया है जिसको हम लोग Ramachandran plot कहते हैं। बहुत सिंपल वे में मैं आपको समझाता हूँ। ज्यादातर एरिया जो व्हाइट कलर के दिख रहे हैं, व्हाइट कलर का जो एरिया आपको ये पूरा दिख रहा है यहां से यहां तक पूरा, these are the not allowed region या डिसअलाउड रीजन, डिसअलाउड, ठीक है। तो सबसे ज्यादा एरिया जो है इस प्लॉट का वो क्या है, डिसअलाउड रीजन है। इसका मतलब most of the phi and psi angles की जो वैल्यूज हैं अमीनो एसिड्स के लिए वो यहाँ पे ज्यादातर डिसअलाउड हैं, ज्यादातर अमीनो एसिड्स के लिए, खास करके जिनकी साइड चेन बहुत बल्कि हैं उनके लिए, ठीक है। लेकिन ग्लाइसिन की अगर हम लोग बात करें, ग्लाइसिन की अगर हम बात करें, ग्लाइसिन अमीनो एसिड की अगर हम लोग बात करें तो ग्लाइसिन के पास कोई साइड चेन है ही नहीं, वहां पे हाइड्रोजन एटम है। इसका मतलब यहाँ पे स्टीयरिक हिंड्रेंस बहुत कम होगा। तो अगर कोई ऐसी प्रोटीन है जिसके पास में ग्लाइसिन अमीनो एसिड ज्यादा है तो उसका जो अलाउड रीजन है वो बढ़ जाएगा। क्यों बढ़ जाएगा? क्योंकि वहां पे स्टेरिक क्लैश सबसे कम है, ठीक है। लेकिन अगर किसी प्रोटीन में प्रोलीन है, प्रोलीन ज़्यादा है, ठीक है। तो प्रोलीन ज़्यादा है तो उसका अलाउड रीजन उतना ही कम हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पे एक साइक्लिक स्ट्रक्चर है और उस साइक्लिक स्ट्रक्चर की वजह से वहाँ पे जो साई एंगल की वैल्यू है, किसकी वैल्यू, फाई एंगल की वैल्यू, सॉरी फाई एंगल की जो वैल्यू है वो 60 डिग्री ही है, ठीक है। फाई एंगल की वैल्यू जो है वो 60 डिग्री के अप्रॉक्स ही है, तो ये बहुत कम हो जा रही है, ये एरिया बहुत ज़्यादा कम हो जा रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पे स्टेरिक हिंड्रेंस बहुत ज़्यादा है। तो इसकी वजह से क्या होगा कि इसका जो डिसअलाउड रीजन है वो बहुत ज़्यादा होगा, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम लोग पेप्टाइड, किसी पॉलीपेप्टाइड की बात करें, किसी भी पॉलीपेप्टाइड की बात करें, तो वहाँ पे जो अमीनो एसिड्स के फाई और साई की वैल्यू होगी, ठीक है, वो ज़्यादातर अलाउड रीजन में ही लाई करेगी, ठीक है। तो अब अलाउड रीजन क्या है, यहाँ पे जो ब्लैक कलर का रीजन आपको दिख रहा है, ठीक है, इस प्लॉट में जो ब्लैक कलर का रीजन मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ, these are the allowed region, allowed region, ये अलाउड रीजन है, ठीक है, ये अलाउड रीजन है। ज्यादातर अमीनो एसिड्स के फाई और साई की वैल्यू जो है वो इन रीजन्स में लाई करेगी, ठीक है। व्हाइट रीजन डिसअलाउड रीजन है, ठीक है। इसके अलावा ये जो मैंने वायलेट कलर से यहाँ पे एक छोटा छोटा सा रीजन बनाया हुआ है, ठीक है, ये जो रीजन है ये अलाउड और डिसअलाउड के बीच का एक ट्रांजिशन जोन है, ठीक है, ये दोनों के बीच का एक ट्रांजिशन जोन है। ना तो हम इसको अलाउड रीजन कह सकते हैं और ना ही डिसअलाउड रीजन कह सकते हैं, ठीक है, दोनों के बीच का ट्रांजिशन रीजन है ये, ठीक है। तो इस तरह से Ramachandran plot को डिनोट किया जाता है। कौन सी वैल्यूज ऐसी हैं फाई और साई की जो अलाउड हैं, कौन सी वैल्यूज ऐसी हैं जो डिसअलाउड हैं, उसी के अकॉर्डिंग उन्होंने क्या किया, ये प्लॉट बनाया, ठीक है। अब इस प्लॉट को पूरी तरह से हम लोग तब समझेंगे जब मैं आपको सेकेंडरी स्ट्रक्चर प्रोटीन का समझा दूंगा, ठीक है। उसके बाद हम लोग इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे, ठीक है। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट था Ramachandran plot के बारे में। इसकी डिटेल्ड वीडियो हम लोग जो है बनाएंगे जब हम लोग सेकेंडरी स्ट्रक्चर की पूरी तरह से स्टडी कर लेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर में जब हम लोग मिलेंगे तो हम लोग प्रोटीन के स्ट्रक्चर के बारे में स्टडी स्टार्ट करेंगे। इस लेक्चर को हम लोग यहीं पे फिनिश करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you for watching.